आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, प्रश्न है निम्न स्तंभों का मिलान कर उचित विकल्प का चयन कीजिए। हमें यहाँ पर स्तंभ एक और स्तंभ दो दिए गए हैं। स्तंभ एक में ए है इओसिनोफिल, बी है बेसोफिल, सी है न्यूट्रोफिल और डी है लिम्फोसाइट। और यहाँ पर हमें इनकी क्रिया दी गई है, प्रतिरक्षा प्रतिक्रिया, भक्षण करना, हिस्टामिनेज और विनाशकारी एंजाइमों का मोचन और कण जिनमें हिस्टामिन होते हैं का मोचन करना। ठीक है, तो जो इओसिनोफिल होते हैं यानी कि ए, यह क्या है, कणिकामय, ठीक है, कणिकामय श्वेताणु या श्वेत रक्त कोशिकाएं होती है जो कि एलर्जी और परजीवी संक्रमण से क्या करती हैं, एलर्जी और परजीवी संक्रमण से रक्षा करती हैं। ठीक है, और यह क्या करती हैं, लाइसोसोम के समान कुछ एंजाइम्स का स्रावण भी करती है। ठीक है, तो यहाँ पर फर्स्ट की मैचिंग जो है यह किससे हो जाएगी, थर्ड से, हिस्टामिनेज और विनाशकारी एंजाइमों का मोचन। इसके बाद बी है बेसोफिल। तो दोस्तों बेसोफिल जो होता है यह हिस्टामिन, सीरोटोनिन, ठीक है, और हिपेरिन का क्या करता है, स्रावण करती है। और यह हिस्टामिन जो होता है क्या करता है, रक्त वाहिनियों की, रक्त वाहिनियों को प्रसार करने का यानी कि उनको प्रसारित करने का, फैलाने का कार्य करता है। के बाद न्यूट्रोफिल। तो दोस्तों न्यूट्रोफिल जो होता है यह क्या करता है, जीवाणु और विषाणु जो होते हैं इनका भक्षण करता है और संक्रमण से रक्षा करता है। तो सी की मैचिंग सेकंड से और बी की मैचिंग किससे हो जाएगी, फोर्थ से। ठीक है, और डी लिम्फोसाइट। तो दोस्तों लिम्फोसाइट जो होते हैं यह दो प्रकार के होते हैं, बी लिम्फोसाइट और टी लिम्फोसाइट, और यह हमारे प्रतिरक्षा प्रतिक्रिया में भाग लेते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर डी की मैचिंग फर्स्ट से। तो यहाँ पर ए का क्या हो जाएगा, ए का हो जाएगा थर्ड, ठीक है, बी का फोर्थ, सी का सेकंड और डी का फर्स्ट। सही उत्तर कौन सा है यहाँ पर हमारा, तीसरा विकल्प। बाकी पहला, दूसरा और तीसरा गलत हो जाएंगे। धन्यवाद।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।